हेलो फ्रेंस आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल में पहल आपने 2011 में जी टीवी पर प्रकासीत अपसर बिटिया तो जरूर देखा होगा जिसके कहानी क्रिशना नाम की एक ऐसी लड़की पर थी जो गरीब होती है और अपने परिवार की इस्तिती को सुधारने के लिए एक अपसर बनना चाती है पर उसके सपने के बीच बहुत सी परेशानिया आती है वे उन परेशानिया को डट कर सामना करती है और अपने सपने को पूरा करती है वेल दोस्तो अपसरपिटिया में क्रिष्णा का किर्दार निभाने वाली अभिनित्ति का असली नाम मिताली नेग है जिसका जन्म 18 मार्च 1984 को नागपूर में महराष्ट में हुआ अगर बात करें इनके केरियर की तो इनको सुरू से ही एक्टर्स बनने का सोग था इन्होंने टीवी पर कई ओडिशन दिये लेकिन सबने सावले रंग के कारण इन्हें रिजेक्ट कर दिया क्योंकि उन्हें गोरी और लंबी लड़किया चाही थी लीड एक्टर्स के लिए जिसके चलते इन्हें महसूस होने लगा कि मैं कभी एक्टर्स नहीं बन पाऊंगी लेकिन उन्हें एक दिन अपसर्बिट्य सेरियल के लिए ओफर आया इस सेरियल से उन्होंने अपने केरियर की सुरुवात की इस सेरियल में उन्होंने कष्णा का किर्दार इतनी खुबसूरती से निभाया कि दस्कों की पसंद बन गई इस सेरियल के बाद इन्होंने कई सेरियलों में काम किया जिसके बाद इन्होंने वह दिल की नजर से खुबसर सीरियल में प्रेंडा का किर्दार निभाया इस सीरियल को करने के बाद इन्होंने टीवी इंडर्स्टी से दूरी बना ली क्योंकि उन्हें एक ही तरह के किरदार मिल रहे थे और वह अलग किरदार करना चाहती थी टीवी से दूरी बनाने के बाद इन्होंने अपने लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड संकल पदेशी से साधी कर ली जो मुंबई के इंटेरियल विजाइनरी के मालिक है इन्होंने टीवी से दूरी बनाए काफी साल हो गए है अब ये पहले से काफी सुंदर और होट नजर आती है इनके एक बेटा भी है इन्होंने कलर्स के सो रूप मर्द का नया सरूप से सुरूप की जिसमें एक कमलेज का किरदार निबाती दिखी जो रूप की मा का किरदार था जिसे दर्सकों ने काफी पसंद किया वेल दोस्तों आपको मिताली ने कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में जरू लिखे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले